नमस्ते बच्चों स्वागत है आपका हिंदी की कक्षा में तरंग हिंदी पाठ्य पुस्तक बाई ब्रेन रूट सीरीज से हम आ गए है पाठ संख्या 6 पर और पाठ संख्या 6 है एक कविता जिसका शीर्षक है स्वच्छ वातावरं चित्र पर आधारित गतिविदी है यहां बच्चों पर्यावरं है हमारे जीवन का अभिन अंग है स्वच्छ पर्यावरं तो हर्यादी का बच्ता म्रदंग स्वस्त रहेंगे हर पल प्रक्रती में इन व्रक्षों के संग आईए जाने प्रक्रती के विभिन अंग स्वच्छ वातावरण हमारे जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है स्वच्छ वातावरण हमें एक स्वस्थ जीवन प्रदान करता है जो हमारे खुशहाल जीवन के लिए अति आवश्यक है स्वच्छ वातावरण द्वारा हम आने वाली पीडियों के लिए एक बहतर जीवन बना सकते हैं आईए इसके विशय में इस कविता द्वारा जानते हैं आईए शुरू करते हैं अगर स्वच्छ वातावरण ही न होगा कहां से धरा पर ये जीवन रहेगा तो इन पंक्तियों में कभी कहना चाहते हैं कि अगर धरा पर हमारे आसपास वातावरन स्वच नहीं होगा, साफ सुत्रा नहीं होगा, तो हमारा ये जीवन भी नहीं रहेगा कहां रहेगा हमारा यह जीवन धरा पर कभी पेड थे गुल्म थे जाडियां थी फूल फलो से लदी घाटियां थी कहीं नीम महुए और जामुन की बग्या कहीं आम की स्निक्द अमराईयां थी पहले कभी इतने ज्यादा पेड थे जाडियां होती थी अलग अलग जाड़ी होती थी फूल और फलो से लदी हुई घाटियां होती थी जामुन के व्रक्ष आम के बाग नीम महुए इतने सारे पेड हुआ करते थे मगर धीरे धीरे उजडते रहे सब लेकिन हमने आगे बढ़ने की होड में उन सब को उजाड दिया वे सब धीरे धीरे समाप्त होते गए बिना इनके कैसा तो आंगन रहेगा पहले के लोग आंगन में बड़े बड़े प्रक्ष लगाया करते थे लेकिन आजकल ऐसा नहीं ह तो इनके बिना आंगन कितना सूना रहेगा। कभी सुर्सुराती थी पुर्वा हवाय, पुर्वा हवाय कहते हैं बच्चों पश्चिम की और से आने वाली हवाओं को, तो कभी वो सुर्सुर करती हुई इतनी तेज आती थी कि पसीने से शलत देहे को गुदगुदा थी, कि पूरे पसीने से भरी हुई देहे गुदगुदा जाती थी, समय ही नहीं लगता था और पसीना सूख जाता था, ना पंखे ना बिजली सहच फिर भी जीवन, ना पहले के जमाने में पंखे होते थे ना बिजली होती थी, परन्तु तब भी जीवन में सहचता थी, खुशाली थी, कभी शोक पच्चुआ थी, पंखा जुलाती, क्योंकि शोक, नटकट पच्चुआ, पश्चिम की और से आने वाली हवा पंखा जुलाती रहती थी, तो कभी पंखे और बिजली की कमी महसूस भी नहीं होती थी, नहीं पेड़ पल्लव जो होंगे धरापर, तो बस शीश धुन्ता ये यौमन रहेगा, यदि इस प्रत्वी पर पेड पौधे नहीं रहेंगे, हम सब उन्हें काट देंगे, वे सब समाप्त हो जाएंगे, तो अंत में बस हमें अपना सिर ही धुन्ना पड़ेगा, हमारा यौवन सिर धुन्ते ही व्यतीत हो जाएगा, यही पेड हैं हमको ऑक्सिजन देते, पेड पीते हैं, अगर हम करेंगे ना इनकी हिफाज़त, तो मर जाएंगे हम जहर पीते पीते, यदि हम पेड पौधों को कटने से नहीं रोकेंगे, यदि हम इनकी सुरक्षा नहीं करेंगे, तो वातावरन में कारबन डायोकसाइड की मातरा बढ़ जाएगी, और हम उसी जहर को पीने पर विवश हो जाएंगे, नहीं ग्रास होंगे महामारियों के, जो संग साथ इनका हर एक शड रहेगा, यदि हम स्वच्छ परियावरन में, स्वच्छ वातावरन में जीवन व्यतीत करेंगे, तो हम महामारियों का ग्रास बनने से भी बच जाएंगे, उजडते हैं जंगल तो गर्मी हैं बढ़ती, हर एक रोज जीवन की सासे उखडती, आगे कभी कहते हैं कि जब जंगल उजड़े जाते हैं नई-नई सड़कों का निर्मार करने के लिए, तो जंगलों के उजड़ने से गर्मी बढ़ जाती है, हर रोज जीवन की सासे उखडने लगती है ये कंक्रीट के घर ये महले दुमहले ना इनकी कभी होड जीवन में थमती ये जो मानव की इच्छाएं हैं कि वो महल दुमहले बनाए ये कंक्रीट के जो घर हैं इन इच्छाओं का कहीं कोई अंत नहीं है मगर ये हैं जीवन विरोधी उक्रम ना इन लालसाओं में जीवन रहेगा लेकिन ये सारी लालसाओं जीवन की विरोधी हैं इन लालसाओं को पूरा करने के चक्कर में हम अपने जीवन को खो देंगे उसे नश्ट कर देंगे नहीं पेड होंगे तो फिर मेग कैसे उमड करके धर्ती पर बरसाएंगे जल अगर पेड नहीं होंगे तो मेग बादल कैसे आएंगे और कैसे वो उमड कर धर्ती को अपने जल से सराबोर करेंगे ना बरसेंगे बादल तो फसले न होंगी नदिया बहेंगी न कल कल न छल छल बादल नहीं बरसेंगे तो सारी फसले सूख जाएंगी पिर अनाज भी नहीं होगा नदिया भी सूख जाएंगी वो बहेंगी नहीं अपनी मधुर कल कल छल छल अवास करते हुए वे भी बहना बं बचेगा यदि पानी नहीं हुआ पेड़ पौधे नहीं होंगे तो बारिश नहीं होगी बारिश नहीं होगी तो नदिया सूख जाएंगी यदि नदिया सूख जाएंगी तो पानी ही नहीं होगा तब फिर कुद्रत का इस धरती का हरापन कैसे बचेगा नहोंगे समाधान इ तो इस दुनिया का जन जन व्यक्ति व्यक्ति परिशान ही रहेगा अगर स्वच्छ वाता वरण ही न होगा कहां से धरा पर ये जीवन रहेगा तो उन्मन प्राणों का खंजन रहेगा तो हमारा जीवन कर्मी की आग में टहनी सा जुलसता रहेगा और काली चिडिया के समान प्राणों का वेदना रहेगी प्राणों का दर्द होता रहेगा ओजोन की परत निच्छिल रही है धरा से हरेपन की छवी मिट रही है कवी कहता है कि पेड़ पौधों के कटने से इस धरा पे हर्याली धीरे-धीरे मिटती जा रही है और ओजोन की परत निच्छिलती जा रही है उतरती जा रही है है ग्लोबल धधक ही यहां इसलिए तो पिघल ग्लेशियर की परत बह रही है इतनी ज्यादा गर्मी बढ़ गई है पेड़ पौधों के कटने से कि हिमाले परवत की ग्लेशियर की परत वहां पर जो बरफ जमी हुई है वो बह रही है धिरे धिरे वो चोटी कम हो रही है बचाना है दुनिया को ग्लोबल धधक से तभी स्वच परिया वरन्ड रह सकेगा यदि हम अपनी दुनिया को अपनी धर्या जोबल धदक से बचा पाएंगे और अधिक पेड़ पौधे लगा पाएंगे तभी हमारा परियावरन स्वच रह सकेगा अभी से चलो मिलकर सोचे विचारे हम सभी को अभी से मिलकर सोचना चाहिए कि कैसे धरा फिर से धन्वान होगी कि हम अपनी धरा को धन्वान कैसे बना सकते हैं लगाएगा हर शक्स एक पेड अपना हमारी इस धरा पर हम सभी को हम ज पिष्टी का गान होगी तभी गीत के लैसी पुर्वा बहेगी कोई छंद पच्छुआ में रह रह बहेगा यदि हम सभी अपने अपने हिस्से का एक एक पेड़ भी इस धरा पर लगाएं तभी हवाएं गुंगान करती हुई लै ताल में इस धर्ती पर चलेंगी और पश्च इस धर्ती को बचाने के लिए स्वच्छ वातावरण के लिए एक स्वस्थ परियावरण के लिए हम सब को पेड़ पौधों को लगाना चाहिए जितनी ज्यादा से ज्यादा हो सके उतने पेड़ पौदे हमें लगाने चाहिए नहीं तो हमारी नदिया भी सूख जाएंगी गर्मी इतनी अधिक बढ़ जाएगी कि हम से ये सहन नहीं होगी और मानव जीवन का अंत हो जाएगा अते आज से आप सभी प्रण दीजिए और दूसरों को भी ये प्रेणना दीजिए कि वो अधिक से अधिक मात्रा में पौधे लगाएं ताकि आगे चल कर वो पेड़ बने और हमें एक स्वस्थ परियावरण दे सकें और इस कवीता की कवी हैं ओम निश्चल तो चलिए आगे चलते हैं कठिन शब्द हैं जो आप अपनी पाठ्य पुस्तिका में लिखेंगे स्वच स्निग्ध अम्राया पच्छुआ हिफाजत महामारी शक्स स्रिष्ठी श्लत पल मतलव ग्रास कंक्रीट उपक्रम क्लेशियर और यहां है शब्दर्थ जो आप याद भी करेंगे और अपनी पाठ्य पुस्तिका में भी लिखेंगे गुल्म का मतलब है जाडी पच्छुआ पश्चिम दिशा में चलने वाली हवा घाटी परवतिय प्रदेशों के मध्य का म मैदान हिफाजत रक्षा या रख रखाव स्निक्त स्नेहियुक्त चिकना या कोमल उजर्णा नश्ठोना अमराई आम का बाग उद्यान उपक्रम आयोजन या तैयारी सुर्सुराना फरफर करना उन्मन खिंड उदास श्लत शिथिल धीला अशक खंजन काले रंकी चंचल चिडिया शोक चंचल नटखट बात करते हैं पाट की बताओ क्या पढ़ा धरा कैसे धन्वान होगी पेड़ पौधों के लगाए जाने से धरा धन्वान होगी नदियों का हमारे लिए क्या महत्व है जब बारिश आती है और नदियों में पानी भ प्राप्त होता है हमें पीने योग्या पानी मिलता है किसान को फसलों को सीचने के लिए पानी प्राप्त होता है इस प्रकार नदियों का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है जंगल और गर्मी का परस पर क्या संबंध है यह तो आप सभी जानते हैं बच्चों कि जब पौधे जो पेड़ होते हैं वो बादनों को लाते हैं ठीक है और उससे होती है बारिश और बारिश से हमें मिलता है जल धरा को मिलती है हरियादी जंगलों और गर्मी का परस्पर क्या संबंध है जंगलों के कटने से पेड़ पौधों के ना रहने से वाता वरण में गर्मी बढ़ती है क्योंकि बारिश में भी भारी मात्रा में कमी आती है बारिश ना होने के कारण और गर्मी के बढ़ने के कारण मानव जीवन दिनों दि मुश्किल होता चला जाता है स्वच्छ परियावरण के लिए दुनिया को किस से बचाना होगा स्वच्छ परियावरण के लिए दुनिया को ग्लोबल धदक से बचाना होगा चलिए आगे चलते हैं सही विकल पर सही का चिन लगाओ श्लत देहे को पुर्वा पच्छुआ की ह ओने से उपलब्ध होंगी ओजोन की सुरक्षा संभव है साफ सुत्रे परियावरन से घाटियां कैसी थी फल फूलों से लदी पेड़ पौधे किस कैस को ग्रहन कर शुद्ध करके लटाते हैं कारबंडाय ओक्साइड ग्लेशियर क्यों पिघल रहा है ग्लोबल बॉर्मिंग स ते दिये गए भावार्त कविता की जिन पंक्तियों में आए हैं उन्हें खोज कर लिखो। जंगल के उजडने से गर्मी बढ़ती हैं। उजड़ते हैं जंगल तो बढ़ती है गर्मी, हर एक रोज जीवन की सासे उखरती ये पंक्तियां थी जो इस भावार्त को सिद करती है कि जंगल के उजड़ने से गर्मी बढ़ती है पानी के न होने से धरती का हरापन और कुदरत भी नहीं रहेगी जो पानी न होगा तो तो खुद्रत न होगी कहां फिर धरा का हरापन बच्चेगा आगे चलते हैं इन जीवन विरोधी उपक्रम और लाजसाओं से जीवन नहीं बच्चेगा इस भावार्थ के लिए पंक्तियां हमें अपनी कविता से ही लेनी है ढूंडनी है तो इस भावार्थ के लिए पंक्तियां है बच्चों मगर ये हैं जीवन विरोधी उक्रम जो ना इन लालसाओं से जीवन रहेगा दुनिया को ग्लोबल की धदक से बचाकर परियावरण को स्वच्छ रखना है बचाना है दुनिया को ग्लोबल धदक से तभी स्वच्छ परियावरण रह सकेगा निम्दलिखित प्रश्णों के उत्तर दो कभी ने हवा के बारे में क्या कहा है कभी ने कहा है कि पहले जब पहुत सारे पेड़ पौधे हुआ करते थे तब पश्चिम की और से चलने वाली हवाएं मानव को इतना ज्यादा त्र जीवन सहज लगता था परन्तु अब वो हवाएं नहीं चलती क्योंकि हमने पेड़ पौधों को बहुत अधिक संख्या में काट दिया है टहनी सा जीवन से क्या अभिप्राय है टहनी होती है ना ब्रच्चो ब्रक्ष की जो एक सूखी टहनी होती है इसी प्रकार पेड़ प नहीं बचेगा पानी के ना रहने पर जीवन का अंत हो जाएगा कैसे यदि पानी नहीं होगा तो हम क्या पीएंगे हमारी फसले सूख जाएंगी नदिया सूख जाएंगी पीने योग्य पानी भी नहीं प्राप्त होगा तो हमारा जीवन भी खत्म हो जाएगा ग्लोबल ध फ़दक से विश्व को पेड़ पौधें लगा के बचाया जा सकता है पेड़ पौधें लगाने से गर्मी में कमी आएगी और ग्लेशियर पर बरफ नहीं पिगलेगी और इस तरह से हम ग्लोबल धदक को कम कर सकते हैं बादलों के बरसने से प्रकर्टी में चारों और हर्याली ही हर्याली च्छा जाती है जब बादल बरसते हैं तो नदियों में पानी भर जाता है जो हमारे जीवन की लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है उस पानी से फसलों में सिचाई होती है जि यदि बारिश ना हो तो देश में अकाल पढ़ने की भी नौबत आ सकती है धीरे धीरे वन आधी के उजड़ने से कैसी परिस्तितियां पैदा हो जाएंगी यदि हम धीरे धीरे वन आधी को उजारते चले जाएंगे तो धरती पर ग्लोबल धदक इतनी अधिक बढ़ जाएग फसले कैसे लहला हाएंगी अर्थात पानी की कमी के कारण वहें भी सूख जाएंगी और धरती पर हाहा कार मत जाएगा इसलिए यह अत्यंत आवश्यक है कि हम सभी अधिक से अधिक मात्रा में पेड़ पौधे जरूर लगाएं अगला प्रशन है बच्चों पाठ के आधार पर दो प्रशन बनाओ अब ये मैं आपको दे रही हूँ ग्रह कार्य आप पाठ को दुबारा से पढ़ेंगे और पाठ के आधार पर दो प्रशन बनाएंगे तो ठीक है बच्चों ये है आपका ग्रह कार्य है तो आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा कि इस धरती को ह किस तरह हरा भरा और खुशाल बना सकते हैं आभार मिलते हैं नए पाठ के साथ